गुड मॉर्निंग दोस्तों and welcome to Anjay study point. दोस्तों आज मैं लेकर आया हूँ Indian army general duty sample paper, इसको सेट वन मान के चलिए, ठीक है। इसमें जो पहला क्वेश्चन है, अर्जुन पुरस्कार किसे दिया जाता है? तो ये दिया जाता है खिलाड़ियों को, ठीक है। अर्जुन पुरस्कार जो होता है किसे दिया जाता है? खिलाड़ियों को दिया जाता है। और द्रोणाचार्य पुरस्कार किसके किसके लिए होता है? वो जो हमारे ट्रेनर होते हैं उनके लिए होता है, ठीक है। नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर दो की बात करते हैं। कश्मीर घाटी का मुख्य शहर कौन है? तो कश्मीर घाटी का मुख्य शहर है श्रीनगर। क्वेश्चन नंबर तीन, आधी रात का सूरज किस दे, किस देश को कहा जाता है? यानी कि मिडनाइट सन, तो ये है नॉर्वे को कहा जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? तो सत्यमेव जयते लिया गया है मंडुक्य उपनिषद से। नेक्स्ट हम बात करते हैं question number five. Question number five क्या है? चिल्का झील कहाँ स्थित है? तो चिल्का झील दोस्तों उड़ीसा में स्थित है। अगर इसी प्रकार झील वाली बात की तो डल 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 झील, वुलर झील जो हमारी है जम्मू कश्मीर में है। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। क्वेश्चन नंबर सिक्स, मिजोरम की राजधानी, तो मिजोरम की राजधानी आपको पता है आइजोल है। अगला क्वेश्चन है, बिहू किस राज्य का पारंपरिक नृत्य है? तो बिहू जो है हमारा असम का एक हार्वेस्टर फेस्टिवल है। Next question number next question number eight, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट क्या है? London is situated on the bank of river, मतलब लंदन किस नदी के तट पर स्थित है? तो लंदन जो है हमारा वो है टेम्स नदी के किनारे पर बसा हुआ है, टेम्स नदी के किनारे पे है, यानी कि बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स नाइन की, ठीक है। तो एक नक्शे का उपयोग करके आप क्या पा सकते हैं? तो एक नक्शे का उपयोग करके हम दूरी भी पा सकते हैं, दिशा भी पा सकते हैं, ऊंचाई भी पा सकते हैं। तो इसका मतलब इनमें से सभी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट हम बात करते हैं दसवें क्वेश्चन नंबर दस, सशस्त्र बलों का कमांडर कौन होता है? तो दोस्तों सशस्त्र बलों का कमांडर होता है हमारा राष्ट्रपति, ठीक है। इसका सही आंसर है भारत का राष्ट्रपति। Next question number question number eleven, इनमें से दुनिया में सबसे गहरा सागर कौन है? तो इनमें से दुनिया का सबसे महा गहरा महासागर पैसिफिक ओशियन है, यानी कि प्रशांत महासागर है। अगर बात की जाए गहरा और बड़ा भी, तो बड़ा भी हमारा प्रशांत महासागर है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, भारत ने गोवा को पुर्तगालियों से कब मुक्त किया? तो ये क्या है? उन्नीस सौ इकसठ में, ठीक है। तो इसका यह सी आंसर सही है। अगला जो क्वेश्चन है, पेरिस किस नदी के किनारे स्थित है? तो पेरिस जो हमारा वो सीन नदी के किनारे स्थित है। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, राष्ट्रीय वनस्पति उद्यान किस शहर में स्थित है? तो इसका राइट आंसर है लखनऊ में, यानी कि डी इसका राइट आंसर है लखनऊ में। नेक्स्ट क्वेश्चन हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की, what is H one N one, यानी कि एच वन एन वन क्या है? तो दोस्तों ये हमारा है स्वाइन फ्लू, ठीक है। अब बात करते हैं नेक्स्ट, इनमें से लाफिंग गैस क्या है? तो लाफिंग गैस यानी कि ऐसी ऐसी गैस अगर जिसको सूंघने से आदमी हंसता है तो वो है नाइट्रस ऑक्साइड, ठीक है। नाइट्रस ऑक्साइड हमारी क्या है, ऐसी गैस है जिसे लाफिंग गैस कहते हैं। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्रह, एल्यूमिनियम का सबसे महत्वपूर्ण अयस्क क्या है? तो एल्यूमिनियम का सबसे महत्वपूर्ण अयस्क है बॉक्साइड। अगला हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, क्वेश्चन नंबर एटीन, आग बुझाने के लिए कौन सी गैस का उपयोग किया जाता है? तो हमेशा आग बुझाने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड गैस का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि ये क्या है, आग मतलब कि एक किसी भी ऑक्सीजन को समाप्त कर देती है जिससे आग स्वयं बुझ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, इनमें से कौन सा स्तनपायी जीव अंडे देता है? ठीक है, स्तनपायी जीव अंडे देने का मतलब है कि पहले तो अंडे देता है, ठीक है, और फिर क्या करता है, जब उसके बच्चे होते हैं तो दूध भी पिलाता है, ठीक है। तो, तो इसका राइट आंसर है D answer. Next question number twenty, laparoscopy किससे जुड़ा हुआ है? तो ये जुड़ा है प्रसूति शास्त्र संचालन से। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, तो पदार्थ की चौथी अवस्था क्या है? तो पदार्थ की चौथी अवस्था दोस्तों प्लाज्मा है। Next question number twenty second, इसमें है which is the following is the mixed fertiliser, मतलब इनमें से एक मिश्रित उर्वरक क्या है? तो मिश्रित उर्वरक क्या है दोस्तों? एन पी के, और एन पी के के फुल फॉर्म क्या होती है? नाइट्रोजन, पी से फास्फोरस, के से पोटेशियम। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, गाँव गाय का दूध किसका समृद्ध समृद्ध स्रोत होता है? यानी कि गाय के दूध में सर्वाधिक क्या पाया जाता है? तो इसमें पाया जाता है सबसे ज़्यादा विटामिन विटामिन ए, ठीक है। गाय के दूध में सबसे ज़्यादा क्या पाया जाता है? विटामिन ए, यानी कि लैक्टिक अम्ल होता है इसमें, तो वो विटामिन ए होता है, ठीक है। Next question number twenty four, typhoid बीमारी कहाँ से होती है? तो टाइफाइड बीमारी जो हमारी आंतों से होती है, इसका डी आंसर सही है। Next question number twenty five, तीन जड़ों का दांत क्या कहलाता है? तीन जड़ों का दांत जो होता है वो हमारा दाढ़ कहलाता है। अगला है, लार किसके पाचन में मदद करता है? तो लार जो हमारा स्टार्च के पाचन में मदद करता है। Next question number twenty seven, कम दर्शिता की वजह से क्या होता है? कम दर्शिता का जो मुख्य कारण है वो है रे, रेटिना का कमज़ोर हो जाना। Question number twenty eight, question number twenty eight क्या है? The weight of the मतलब कि एक वयस्क पुरुष मस्तिष्क का औसत वजन कितना होता है? तो इसका जो राइट आंसर है सी, यानी कि तेरह सौ पचास ग्राम। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, पानी का अधिकतम घनत्व किसमें होता है? तो पानी का जो अधिकतम घनत्व होता है चार डिग्री सी पे। तो चार डिग्री सी पे क्या होता है दोस्तों, कभी-कभी जो अगर पाइप है ना वो भी फट जाता है, इतना ज़्यादा घनत्व होता है पानी का चार डिग्री सेल्सियस पे। अगला है, निम्नलिखित में कौन सा रोग आमतौर पर हवा के माध्यम से फैलता है? तो आपका क्षय रोग, क्षय रोग का मतलब होता है टीबी, टीबी, ठीक है। तो टीबी किस वजह से फैलता है आपका? आमतौर पर हवा के संक्रमण से, यानी कि अगर जैसे जिस प्रकार से आजकल कोरोना फैल रहा है हवा के संक्रमण से, उसी प्रकार से क्षय रोग भी फैलता है। नेक्स्ट हम बात करते नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी फर्स्ट, ठीक है। वायुमंडल का सबसे हिस्सा ओजोन परत हमें किससे बचाती है? तो ओजोन परत हमें पराबैंगनी किरणें यानी अल्ट्रावायलेट किरणों से बचाता है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर बत्तीस, ठीक है। इसमें क्या है, हवाई विमानों में शुद्ध ईंधन क्या होता है? तो इसमें सबसे ज़्यादा ईंधन जो प्रयोग किया जाता है शुद्ध ईंधन के रूप में वो किया जाता है केरोसिन, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, निम्न में कौन सी ग्रंथि नहीं है? पेट, जिगर, गुर्दे या पाचक ग्रंथि। तो इसमें जो है पेट हमारा ग्रंथि नहीं है। अगला जो है क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, ज़्यादा दूरी वाले फोटोग्राफी किसके द्वारा सुसाध्य बनाए जाते हैं? सुसाध्य मतलब फैसिलिटेटेड मतलब सुविधाजनक बनाई जाती है, तो विजिबल प्रकाश यानी कि विजिबल लाइट प्रकाश। क्वेश्चन नंबर पैंतीस, पटाखों में हरी आग किस वजह से उत्पन्न होती है? तो इसका जो कारण है वो है बेरियम। अगला जो क्वेश्चन है, एरिया ऑफ द एक आयताकार मैदान का क्षेत्रफल बारह हज़ार पाँच सौ मीटर स्क्वायर है, उसकी लंबाई 125 मीटर है, तो उसकी परिधि क्या होगी? ठीक है, परिधि, परिधि का मतलब यहाँ पे परिमाप से। ठीक है, सबसे पहले आपको क्या निकालना है यहाँ पे, सबसे पहले उसकी चौड़ाई निकालनी है। तो चौड़ाई कैसे निकलेगी दोस्तों? चौड़ाई निकलेगी बारह हज़ार पाँच सौ बटे लंबाई, लंबाई कितनी है इसकी? एक सौ पच्चीस। ठीक है, तो इसकी, इसका आ गया सौ, सौ इसकी लंबाई आ गई। अब देखिए आयताकार जो मैदान होता है उसका जो, उसकी जो परिधि होती है वो होती है दो लंबाई धन चौड़ाई। तो लंबाई हमारे पास कितनी आ गई थी? 125 प्लस चौड़ाई जो अभी निकली 100, तो इस प्रकार से हो गया 225 गुणा गए दो, यानी कि बात करें 225 गुणा गए दो, यानी कि ये हो गया 450। ठीक है, आ, ये हो गए 450। तो इसका जो है आंसर, इसका जो है ए आंसर सही है 450। क्वेश्चन नंबर 37 की बात करते हैं हम। Question number 37, if ten to मतलब कि यदि 10, 20, एक्स और 40 एक अनुपात में है तो एक्स का मान क्या होता है? तो देखिए 10 और 20 के में कितना क्या अनुपात है, यहाँ पे है 10 का अनुपात, तो यहाँ पे भी हमें 10 का अनुपात ढूंढना और यहाँ पे भी 10 का अनुपात। तो इसके बीच में देखिए 10, फिर 20, फिर 30, फिर 40। ठीक है, तो इसका मतलब बीच में क्या छूट रखा है? 30। तो इसका राइट आंसर है C. Question number 38, ठीक है, यदि 10 जनवरी 2004 का दिन मंगलवार है तो 10 जनवरी 2005 का दिन क्या होगा? तो दोस्तों इसका लिए मैं वीडियो बनाऊंगा, अभी आप इसका जो होगा राइट आंसर डी वाला होगा। क्वेश्चन नंबर 39, एक साइकिल सवार एक घंटे में 12 किलोमीटर चलता है तो उसकी स्पीड मीटर, मीटर पर मिनट में क्या होगी? तो देखिए एक घंटे में 12 किलोमीटर चलता है। ठीक है, तो सबसे पहले उसकी क्या निकालनी है? चाल। चाल बराबर कितना होता है? दूरी बटे समय। तो दूरी कितनी है? 12। ठीक है, और चाल बराबर दूरी बटे समय, समय कितना है? एक घंटे। ठीक है, अब आप उसको क्या निकाल, किस में निकालना है आपको? मीटर पर मिनट में निकालना। तो इसको मीटर में बदलने के लिए 1000 से गुणा करना पड़ेगा। ठीक है, और इसको 60 से गुणा करना पड़ेगा। एक जीरो से एक जीरो कट जाएगी, छः से बारह कट जाएगा। ठीक है, यानी कि दो बार। इसकी बात करें तो ये हो गए 200 मीटर पर मिनट। तो यानी इसका जो आंसर है आंसर सी सही है। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 14 की। क्वेश्चन नंबर 14 क्या है? एक किलोमीटर पर घंटे की गति किसके बराबर होगी? एक किलोमीटर पर घंटे की गति किसके, इसको मीटर पर सेकंड में बदलना है। ठीक है, तो सबसे पहले एक किलोमीटर, एक किलोमीटर का मतलब है एक हज़ार मीटर। ठीक है, बटे एक घंटे एक घंटे का मतलब है वन इंटू, देखो ये तो मिनट हो गए, और मैं साठ सेकंड में बदलने के लिए इसको फिर से साठ से गुणा करो। घंटे में दे रखा है तो साठ से गुणा करने का मतलब है वो मिनट में बदल जाता है, फिर साठ से गुणा करने का मतलब वो सेकंड में बदल जाएगा। तो इस प्रकार जो है हमारा सी वाला आंसर सही होगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, बारह कितना है, अठारह, अठारह केलों का मूल्य यदि ज्ञात कीजिए, यदि एक दर्जन का मूल्य चार रुपये है तो एक दर्जन का मूल्य कितना है, एक दर्जन का मतलब बारह केले, तो बारह केलों का मूल्य कितना है, चार रुपये है, ठीक है। तो अगर यहाँ छः होता तो यहाँ चलो एक का निकाल देते हैं सबसे पहले, तो एक केले का मूल्य कितना होगा, इसमें है कि बारह केले बराबर हैं, बारह केले कितने के, चार रुपये के हैं, तो एक केला कितना का होगा, एक केला होगा दोस्तों चार बटे बारह का, ठीक है। और इसी प्रकार से अट्ठारह केले कितने के होंगे, तो अट्ठारह केले होंगे चार बटे बारह गुणा गए अट्ठारह, ठीक है। चार बटे बारह का मतलब है एक बटे तीन, और तीन का मतलब तीन छः का अट्ठारह, तो छः, इसका जो राइट आंसर है वो है छः। तो यानी कि इकचालीस अट्ठारह किलो का मूल्य छः, यानी कि आंसर भी सही है। नेक्स्ट हम बात क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, ठीक है। बारह पुरुष और अट्ठारह महिलाएं एक खेत की कटाई चौदह दिन में लगाते हैं, तो बताइए आठ पुरुष और सोलह महिलाएं उस, उसी खेत की कटाई में कितना समय लगेंगे। तो दोस्तों इसके लिए भी मैं अलग से वीडियो लेके आऊँगा, अभी आप इसे ही समझ लीजिए। तो इसका जो राइट आंसर है छः, इसका है छः दिन लगेंगे। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, ये पाँच पाँच छात्रों की औसत लंबाई क्या होगी यदि उनकी लंबाई क्रमशः तीस, चालीस, पचास, साठ और सत्तर है। तो इसकी औसत किस प्रकार से निकलेगा, औसत निकलेगा तीस प्लस चालीस प्लस पचास प्लस साठ प्लस सत्तर और बटे में one two three one two three four five, यानी कि अपॉन बटे फाइव। तो इसका ये हो जाएगा, यानी कि इसका राइट आंसर हो जाएगा पचास, ठीक है, इसका औसत कितना आएगा? पचास। अगला है, प्रतिवर्ष किस ब्याज दर पर कोई राशि आठ साल में दोगुनी हो जाएगी? तो आठ साल में बारह दशमलव पाँच प्रतिशत हो जाएगी। अगला है, एक आदमी एक खिलौना एक हज़ार रुपये में खरीदता है और उसे पंद्रह सौ रुपये में बेचता है, तो उसे कितने प्रतिशत का लाभ होगा? एक आदमी किसी खिलौने को बारह सौ, एक हज़ार रुपये में खरीदता है और उसे कितने में बेचता है? पंद्रह सौ में, तो उसको लाभ हुआ दोस्तों पाँच पाँच सौ का, ठीक है। जो जितने में लिया क्रय मूल्य था एक हज़ार, ठीक है। प्रतिशत में निकालने के लिए क्या करना पड़ता है? सौ से गुणा करो, ठीक है। तो इसकी दो जीरो से दो जीरो कट जाएगी, एक जीरो से एक जीरो कट जाएगी, यानी कि आपका पचास प्रतिशत। तो इसका जो बी आंसर है, बी आंसर सही है। नेक्स्ट हम बात कर, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, question number forty six, question number forty six, तीन घंटे और पैंतालीस मिनट बराबर कितने सेकंड होंगे? तो तीन घंटे में कितने सेकंड, सबसे पहले हम निकालते हैं तीन घंटे में, तीन घंटे में कितने, सबसे पहले तीन घंटे बराबर निकालो, तीन घंटे में कितने सेकंड होंगे? तो तीन घंटे में जो हमारे सेकंड होंगे वो होंगे थ्री इंटू साठ गुणा गए साठ, ठीक है। और इसका हो जाएगा तीन छः अठारह, अठारह छः अठारह तीन चौवन अठारह चौवन बहत्तर अठारह पंद्रह नब्बे अठारह छः एक सौ आठ, यानी कि दस हज़ार आठ सौ। किसमें? तीन घंटे में। अब हमें निकालना है, अब हमें निकालना है पैंतालीस मिनट में। तो पैंतालीस मिनट में कितने हो जाएंगे? पैंतालीस गुणा गए तीस, ठीक है। पैंतालीस गुणा गए तीस, तो ये हो जाएगा, ये हो जाएगा तीन जीरो के जीरो, तीन पंजे पंद्रह और तीन चौको बारह, एक तेरह, ठीक है। पाँच तीन पंद्रह और चार तीन बारह, एक तेरह, यानी कि तेरह सौ पचास, ठीक है। और जो तीन घंटे में आया, तीन घंटे में कितना आया था हमारा? दस हज़ार आठ सौ और यहाँ तेरह सौ पचास, ठीक है। तो जीरो फाइव एट टू ये हो जाएगा टू और ये हो जाएगा एक मिनट दोस्तों, फिर से करते हैं इसको। तीन घंटे में हमारी सेकंड हो जाएंगी, तीन घंटे में सेकंड, सबसे पहले तीन घंटे में कितने सेकंड हो गए? तीन गुणा गए साठ गुणा गए साठ, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा तीन छक्का अट्ठारह सौ, तो सॉरी अट्ठारह गुणा गए छः, ठीक है। तो अट्ठारह कम अठारह छत्तीस अठारह तेरह चौवन अठारह चौको बहत्तर अठारह पंजे नब्बे अठारह छक्का एक सौ आठ, ठीक है। ये हो जाएगा एक सौ आठ डबल जीरो, ठीक है। तो इसमें तो इतना आ रहा है। अब हमें सबसे पहले निकालना है पैंतालीस मिनट में कितने सेकंड होंगे, तो पैंतालीस मिनट में पैंतालीस गुणा गए साठ होंगे, ठीक है। सॉरी हमने तीस किया था, पैंतालीस गुणा गए साठ होंगे, तो पैंतालीस गुणा गए साठ छः पंजे तीस, छः पंजे तीस, एक जीरो पहले से है, और छः चौको चौबीस और तीन सत्ताईस, ठीक है। अब टोटल जो आएगा इसमें दोनों को ऐड कर जोड़ देना है, तो इसमें हमारा राइट आंसर हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन तेरह हज़ार पाँच सौ, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं हम, थर्टी का तीस का एक सौ चालीस परसेंट, तीस का का मतलब गुणा प्रतिशत का मतलब सौ गुणा गए एक सौ चालीस, तीस गुणा गए सौ गुणा गए एक सौ चालीस, ठीक है। तो इस इसके लिए मैंने एक वीडियो बनाई थी दोस्तों, इस पर टाइप नहीं हो रहा तो एक बार कोशिश कर देते हैं। तीस का का मतलब गुणा प्रतिशत का मतलब सौ, एक सौ चालीस है, ठीक है, बराबर एक्स का, एक्स का का मतलब गुणा प्रतिशत का मतलब सौ, आठ सौ चालीस है, ठीक है। तो इस प्रकार से कितना हो रहा है हमारा, इस प्रकार से देखिए सौ से सौ दोनों जगह सौ से सौ कट जाएगा, ठीक है, एक जीरो से एक जीरो काट दो, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये हो जाएगा, ये हो जाएगा यहाँ चार सौ बीस बराबर चौरासी एक्स, ठीक है। तो चौरासी ये हो जाएगा एक्स बराबर चार सौ बीस भागा चौरासी, ठीक है। अब चौरासी का भाग चार सौ बीस में दीजिए तो पाँच आएगा, तो यानी कि इसका जो है आंसर, पहला जो आंसर है, पहला जो ऑप्शन है ऑप्शन ए पाँच, तो वो आंसर, वो ऑप्शन सही है। Next question number forty eight, निम्नलिखित में कौन से, कौन सा आठ बटे छः बटे बीस के बराबर है? तो सबसे पहले इसको प्रतिशत में कन्वर्ट करना है, छः बटे किसमें कन्वर्ट करना है, प्रतिशत में, तो छः बटे बीस, तो प्रतिशत का मतलब सौ गुणा गए सौ, ठीक है। एक जीरो से एक जीरो कट जाएगी, ये दो तीन छः हो जाएगा और तीन यानी कि तीस, थर्टी परसेंट, तीस प्रतिशत इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, ठीक है। इसका स्क्वायर वर्गमूल निकालना है तो वर्गमूल निकालना दोस्तों वर्गमूल दो मेथड होते हैं, या तो भाग विधि से करो या आप गुणन, गुणनखंड से करो। तो भाग विधि से करते हैं दोस्तों, जैसे ये चालीस छियानवे, तो इसके सबसे पहले दो दो जोड़े बनाओ, ठीक है। और इसका सबसे छः चालीस से जो छोटा वर्ग संख्या है छः छः छत्तीस है, तो छः का वर्ग छत्तीस बचे चार, एक सौ छियानवे, यहाँ छः का दुगना हो जाएगा बारह, ठीक है। और यहाँ ऐसी संख्या लिखनी है, यानी कि इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा आपका, इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी, यानी कि चौंसठ इसका राइट आंसर है। अगर दोस्तों इस प्रकार से आपका वर्गमूल निकालना नहीं आता तो आप क्या कीजिए कि सबका एक एक बार गुणा कीजिए, जैसे तैंतीस गुणा गए तैंतीस करके देखिए, अगर बराबर आता तो ठीक, नहीं तो चौंसठ गुणा गए चौंसठ करके देखिए, छियानवे गुणा गए छियानवे करके देखिए, चौबीस गुणा गए चौबीस करके देखिए, ठीक है। और वैसे भी इसमें से एक ऑप्शन तो पहले ही हट जाएगा, क्योंकि इसमें क्या है लास्ट में तीन है और तीन का स्क्वायर करो तो लास्ट में नौ नौ आता है, ठीक है। चार का है, चार और छः और चार ये तीन वो है, उसके बाद चौंसठ गुणा के चौंसठ करो अगर इतना आता ठीक, फिर छियानवे गुणा छियानवे करो इतना आता तो ठीक, नहीं तो चौबीस गुणा चौबीस करो कि एक ना एक ऑप्शन इतना आएगा, ठीक है। तो वही आपका आंसर सही होगा, क्योंकि कभी कभी क्या होता है दोस्तों भाग विधि द्वारा टप पड़ जाता है। तो आप इस प्रकार करके देखिए, चार ऑप्शन है, गुणा करने में कितने टाइम लगेगा। नेक्स्ट और last question, question number fifteen, LCM of two into three into five and three into five into seven is equal to, यानी कि दो गुणा के तीन गुणा के पाँच और तीन गुणा के पाँच गुणा के सात का लेसेप है किसके बराबर होगा। तो देखिए लेसेप में क्या होता है कि जो कॉमन होते हैं उनको एक बार लेते हैं, जैसे ये है two into three into five है और सेकंड जो है three into five into seven है। तो इसमें से आपको क्या करना है, पहले कॉमन लेना है, कॉमन एक ही है, ठीक है, और दूसरा पाँच है, तो यानी कि हो जाएगा three into five into two into seven, यानी कि दो गुणांगे तीन गुणांगे पाँच गुणांगे सात, दो गुणांगे तीन गुणांगे पाँच गुणांगे सात, यानी कि सी वाला ऑप्शन सही है। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी, अगर वीडियो पसंद आई तो आप लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और इसको स्टडी रिलेटेड एक ग्रुप में शेयर करना। तो थैंक यू दोस्तों।